दोस्तों, अभी दो तीन दिन पहले मैंने अपने YouTube चैनल पर एक वीडियो अपलोड किया था, जिसमें मैंने आपको बताया था कि अगर आपकी उम्र 18 वर्ष हो चुकी है तो कैसे आप अपने लिए एक नया voter id card बनवा सकते हैं, कैसे आप एक नए voter id card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो उस वीडियो पर काफ़ी सारे भाइयों के कॉमेंट आए हैं और कॉमेंट ये है कि भाई हम अपने voter id card में किसी भी प्रकार का कोई भी correction कैसे कर सकते हैं, इस पर कोई वीडियो बनाइए। तो आज की इस वीडियो का टॉपिक हमारा यही है। आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने voter id card में किसी भी प्रकार का कोई भी correction कैसे कर सकते हैं, जैसे कि नेम में correction, फादर्स नेम में correction, एड्रेस को अपडेट करना, मोबाइल नंबर को अपडेट करना और अपना फोटो अपडेट करना। तो इस तरीके का अगर आप कोई भी correction करना चाहते हैं तो ईजिली आप कैसे कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो ये वीडियो आपको एंड तक देखनी है, बीच में स्किप नहीं करना है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो भाई voter id card में correction करने के लिए आपको एनवीएसपी की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना है। इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उस पर क्लिक करके आप इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। अब जैसे आप इस वेबसाइट पर आओगे तो सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पर अपना रजिस्ट्रेशन करना होगा। अब रजिस्ट्रेशन कैसे करना है मैं अपनी कई सारी वीडियो में आपको बता चुका हूं, लेकिन जो लोग इस वीडियो पर नए हैं उनको मैं जल्दी से बता देता हूं। तो रजिस्ट्रेशन करने के लिए यहाँ पे आपको लॉगिन का एक ऑप्शन मिलता है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको रजिस्टर एज न्यू यूजर का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है, यहाँ पे आपको एक कैप्चा एंटर करना है और नीचे आपको सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देना है। जैसे आप सेंड ओटीपी पर क्लिक करोगे तो आपके इस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा। उस ओटीपी को आपको यहाँ पे एंटर करना है और नीचे आपको वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक कर देना है। जैसे आप वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करोगे तो आपके सामने एक रजिस्टर फॉर्म आ जाएगा। अब इस फॉर्म को आपको फिल करना है। अगर आपके पास में आपका वोटर आईडी नंबर है तो आपको फर्स्ट ऑप्शन को चूज करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना वोटर आईडी नंबर एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपनी ईमेल आईडी को एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना एक नया पासवर्ड बनाना है। पासवर्ड आपको स्ट्रॉन्ग बनाना है। आपके पासवर्ड का फर्स्ट लेटर कैपिटल होना चाहिए और आपके पासवर्ड में अल्फाबेट, न्यूमेरिकल नंबर और स्पेशल कैरेक्टर होना जरूरी है। उसके बाद नीचे आपको इसी पासवर्ड को दोबारा से एंटर कर देना है कंफर्मेशन के लिए और नीचे आपको रजिस्टर पर क्लिक कर देना है। लेकिन दोस्तों अगर आपके पास में आपका वोटर आईडी नंबर नहीं है तो आपको सेकंड ऑप्शन को चूज करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना फर्स्ट नेम एंटर करना है, यहाँ पे आपको अपना लास्ट नेम एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपनी ईमेल आईडी को एंटर कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको अपना एक नया पासवर्ड बनाना है और नीचे आपको रजिस्टर पर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप रजिस्टर पर क्लिक करोगे तो आपकी प्रोफाइल क्रिएट हो जाएगी। अब आपको अपनी प्रोफाइल में लॉगिन करना होगा। तो लॉगिन करने के लिए यहाँ पे आपको लॉगिन का एक ऑप्शन मिलता है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप लॉगिन पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है, यहाँ पे आपको अपना पासवर्ड एंटर करना है, उसके बाद यहाँ पे आपको एक कैप्चा दिखाई देगा, इस कैप्चे को आपको यहाँ पे एंटर कर देना है और नीचे आपको लॉगिन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप लॉगिन पर क्लिक करोगे तो आप अपनी प्रोफाइल में सक्सेसफुली लॉगिन हो जाओगे और यहाँ पे आपको आपका डैशबोर्ड दिखाई देगा। अब voter id card में correction करने के लिए यहाँ पे आपको एप्लीकेशन फॉर correction का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने दो ऑप्शन आ जाएंगे, सेल्फ और फैमिली। तो अगर आप अपनी फैमिली में किसी भी फैमिली मेंबर के voter id card में correction करना चाहते हैं तो यहां से आपको फैमिली को चूज करना है। उसके बाद जिसके भी voter id card में आप correction करना चाहते हैं उसका वोटर आईडी नंबर यानी कि एपिक नंबर आपको यहाँ पे एंटर करना है और नीचे आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। लेकिन अगर आप खुद के voter id card में correction करना चाहते हैं तो यहां से आपको सेल्फ को चूज करना है और डायरेक्ट आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करोगे तो आपके सामने फॉर्म एट आ जाएगा और ये एक correction फॉर्म है। तो voter id card में correction करने के लिए सबसे पहले यहां से आपको सेकंड ऑप्शन यानी कि correction ऑफ एंट्री को चूज करना है। उसके बाद आपको नीचे आना है। अब जैसे आप नीचे आओगे तो यहाँ पे आपको आपकी पर्सनल डिटेल दिखाई देगी, जैसे कि आपका नाम, आपके पिताजी का नाम, आपका वोटर आईडी नंबर। तो इसमें आपको कोई भी छेड़छाड़ करने की जरूरत नहीं है। अब यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपनी ईमेल आईडी को एंटर कर देना है। लेकिन अगर आपके पास में आपका आधार कार्ड, आपका मोबाइल नंबर और आपकी ईमेल आईडी नहीं है तो इसको आप ब्लैंक छोड़ सकते हैं क्योंकि ये ऑप्शनल है। लेकिन यहाँ पे मैं आपको एक सलाह देनी चाहूंगा और मेरी सलाह ये है कि यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी जरूर एंटर करनी है, क्योंकि जितनी भी नोटिफिकेशन होगी वो सभी आपके मोबाइल नंबर पर सेंड की जाएगी। तो इन सभी डिटेल को एंटर करने के बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। तो जैसे आप नीचे आओगे तो यहाँ पे आपको काफी सारे ऑप्शन दिखाई देंगे, जैसे कि name, gender, date of birth, type of relation, name of relative, address, mobile number और फोटोग्राफ। अब दोस्तों जो भी चीजें आप अपने voter id card में अपडेट कराना चाहते हैं यानी कि correction कराना चाहते हैं, उन सभी चीजों को आपको यहां से चूज करना होगा। जैसे कि अगर आप अपने नाम में correction कराना चाहते हैं तो यहां से आपको नेम को चूज करना है। अगर आप अपने जेंडर में correction कराना चाहते हैं तो यहां से आपको जेंडर को चूज करना है। तो यहां पे आप जो भी चीजें अपने voter id card में correction कराना चाहते हैं उन सभी चीजों को यहां से आपको चूज कर लेना है। लेकिन यहां पे आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आप एक बार में अपने voter id card में केवल चार चीजों को अपडेट करा सकते हैं, यानी कि चार चीजों में correction करा सकते हैं। तो जो भी चीजें आप अपने voter id card में अपडेट कराना चाहते हैं उन सभी चीजों को आपको यहां से चूज कर लेना है। जैसे कि मैं अपने voter id card में अपने नेम में correction कराना चाहता हूं तो यहां से मैंने नेम को चूज कर लिया है। अब दोस्तों जो भी आपका करेक्ट नेम है, जो भी नेम आप अपने voter id card में अपडेट कराना चाहते हैं उस नेम को आपको यहाँ पे एंटर कर देना है। लेकिन यहाँ पे आपको एक बात का ध्यान रखना है कि यहाँ पे आपको अपना केवल फर्स्ट नेम एंटर करना है, फुल नेम एंटर नहीं करना है। तो जैसे आप अपना नेम एंटर करोगे उसके बाद आपको अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पे कहीं भी एक बार क्लिक कर देना है और जैसे आप क्लिक करोगे तो आपका जो नेम है वो आपकी रीजनल लैंग्वेज में यहाँ पे एंटर हो जाएगा। अब अगर आपको लगता है कि आपके इस नाम में कोई भी स्पेलिंग मिस्टेक है तो यहाँ पे आपको कीबोर्ड का एक आइकन मिलता है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो आपके सामने हिंदी की एक कीबोर्ड आ जाएगी।
और डायरेक्ट आप यहाँ से स्पेलिंग मिस्टेक को सही कर सकते हैं। इसके बाद अगर आपका कोई लास्ट नेम है या फिर कोई सरनेम है तो वो यहाँ पे आपको एंटर कर देना है। एंटर करने के बाद आपको अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पे कहीं भी एक बार क्लिक कर देना है और जैसे आप क्लिक करोगे तो आपका जो सरनेम है वो आपकी रीजनल लैंग्वेज में यहाँ पे एंटर हो जाएगा। इसी तरीके से अगर आप अपने एड्रेस में भी अपडेट करना चाहते हैं, एड्रेस में भी करेक्शन करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको एड्रेस पर टिक करना है और जो भी आपका करेक्ट एड्रेस है वो यहाँ पे आपको एंटर कर देना है। उसके बाद आपको डायरेक्ट नीचे आ जाना है। अब यहाँ पे आपको अपने नाम का एक सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा, यानी कि जो भी नाम आप अपडेट कराना चाहते हैं उस नाम का एक सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना होगा। तो यहाँ पे आप अपने आधार कार्ड को अपलोड कर सकते हैं या फिर आप अपनी टेंथ की मार्कशीट को अपलोड कर सकते हैं या फिर आप अपने पैन कार्ड को अपलोड कर सकते हैं या फिर आप अपने ड्राइविंग लाइसेंस को अपलोड कर सकते हैं। तो डॉक्यूमेंट को अपलोड करने के लिए यहाँ पे आपको चूज फाइल का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से आपको अपनी फाइल को अपलोड कर देना है। अब डॉक्यूमेंट को अपलोड करने के बाद आपको नीचे आना है और यहाँ पे आपको अपने पैलेस का नेम एंटर करना है, यानी कि जहां से भी आप इस फॉर्म को फिल कर रहे हैं उस जगह का नेम आपको यहाँ पे एंटर कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको ये कैप्चा एंटर करना है और यहाँ पे आपको प्रीव्यू का एक ऑप्शन मिलता है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे आप प्रीव्यू पर क्लिक करोगे तो आपके सामने आपके फॉर्म का प्रीव्यू आ जाएगा और यहाँ से डायरेक्ट आप इसको प्रिंट कर सकते हैं। लेकिन आपको क्या करना है, आपको इस फॉर्म को एक बार अच्छे से चेक कर लेना है। अगर आपको लगता है कि आपके फॉर्म में कोई भी मिस्टेक है, इसमें आपको दोबारा से कुछ भी एडिट करना है, तो यहाँ पे आपको बैक का एक ऑप्शन मिलता है, इस पे क्लिक करके आप दोबारा से बैक जा सकते हैं और आप अपने फॉर्म में दोबारा से एडिट कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको लगता है कि सब कुछ सही है तो यहाँ पे आपको सबमिट का एक ऑप्शन मिलता है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे आप सबमिट पर क्लिक करोगे तो आपकी एक रेफरेंस आईडी जनरेट हो जाएगी। इस आईडी को आपको कॉपी करके रख लेना है या फिर इसका एक स्क्रीनशॉट लेके आपको सेव करके रख लेना है, क्योंकि इस आईडी की मदद से ही आप अपनी एप्लीकेशन के स्टेटस को ट्रैक कर पाएंगे। तो चलिए मैं आपको बता देता हूं कि कैसे आपको अपनी एप्लीकेशन के स्टेटस को ट्रैक करना है। तो स्टेटस को ट्रैक करने के लिए आपको वापस वेबसाइट के होम पेज पर आना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस, इस पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ से आपको अपने स्टेट को सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे आपको लगभग सभी स्टेट मिल जाएंगे। उसके बाद जो रेफरेंस आईडी आपने कॉपी किया था उसको यहाँ पे आपको पेस्ट कर देना है और यहाँ पे आपको ट्रैक स्टेटस पर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप ट्रैक स्टेटस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने आपकी एप्लीकेशन का कंप्लीट स्टेटस आ जाएगा। अभी हमने अपनी एप्लीकेशन को सबमिट कर दिया है। उसके बाद हमारी जो एप्लीकेशन है वो हमारे बीएलओ के पास में जाएगी और जैसे ही हमारी एप्लीकेशन को बीएलओ अप्रूव कर देता है उसके बाद में वो हमारी जो एप्लीकेशन है वो फील्ड ऑफिसर के पास में जाएगी और जैसे ही हमारी एप्लीकेशन को फील्ड ऑफिसर वेरीफाई कर देता है तो हमारी जो एप्लीकेशन है वो एक्सेप्ट हो जाएगी। और जैसे ही हमारी एप्लीकेशन एक्सेप्ट हो जाएगी उसके बाद हमने अपने voter id card में जो भी करेक्शन कराया है वो हमारे voter id card में करेक्शन हो जाएगा। उसके बाद डायरेक्ट आप अपने voter id card को डाउनलोड कर सकते हैं या फिर आपका जो voter id card है वो आपके एड्रेस पर बाय पोस्ट भेज दिया जाएगा लेकिन इनकेस अगर आपका जो voter id card है वो आपके एड्रेस पर नहीं आता है तो डायरेक्ट आप अपने voter id card को डाउनलोड कर सकते हैं। और voter id card को डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे आपको एपिक डाउनलोड का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना एपिक नंबर एंटर करना है, यानी कि आपको अपना वोटर नंबर एंटर करना है। उसके बाद यहाँ से आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है और यहाँ पे आपको सर्च पर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप सर्च पर क्लिक करोगे तो आपके सामने आपके voter id card की डिटेल आ जाएगी। उसके बाद नीचे आपको सेंड ओटीपी का एक ऑप्शन मिलेगा, उस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके voter id card के साथ में जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी भेजा जाएगा। उस ओटीपी को डाल के आप अपने voter id card को डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास में ईपिक नंबर नहीं है तो यहां से आपको रेफरेंस नंबर को चूज करना है और जो भी आपके पास में रेफरेंस नंबर है, जो आपके पास में रेफरेंस आईडी है, उसको यहां पे आपको एंटर करना है। उसके बाद यहां से आपको अपने स्टेट को सिलेक्ट करके और जो प्रोसेस मैंने आपको बताया है उसकी मदद से आप अपने voter id card को डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आपके voter id card के साथ में मोबाइल नंबर लिंक होना जरूरी है, तभी आप यहां से अपने voter id card को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपके voter id card के साथ में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो इस पे मैंने एक प्रॉपर वीडियो बनाया है, उस वीडियो को देख करके आप अपने voter id card के साथ में मोबाइल नंबर को लिंक कर सकते हैं। अब दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि अगर आप आसाम, बिहार, गोवा या फिर उत्तराखंड से हैं तो आपको इस वेबसाइट से अपने voter id card में correction नहीं करना है और ना ही आपको इस वेबसाइट से अपने voter id card को डाउनलोड करना है। आप सभी के लिए सरकार ने एक अलग से वेबसाइट बनाई है और उस वेबसाइट का लिंक आपको यहाँ पे दिया गया है। अगर आप आसाम, बिहार, गोवा या फिर उत्तराखंड से हैं तो आपको इस लिंक पर क्लिक करना है। अब जैसे आप इस लिंक पर क्लिक करोगे तो आपके सामने एक अलग वेबसाइट ओपन हो जाएगी। वेबसाइट का इंटरफेस आपको कुछ इस तरीके का दिखाई देगा। अब सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पर अपना रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो रजिस्ट्रेशन करने के लिए यहाँ पे आपको रजिस्टर का एक ऑप्शन मिलता है, इस पे क्लिक करके आपको अपने रजिस्ट्रेशन को कंप्लीट करना है। अब voter id card में correction करने के लिए यहाँ पे आपको एप्लीकेशन फॉर correction का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक करके आप अपने voter id card में correction कर सकते हैं। और correction करने के बाद एप्लीकेशन को ट्रैक करने के लिए यहाँ पे आपको ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक करके आप अपनी एप्लीकेशन के स्टेटस को ट्रैक कर सकते हैं। और जैसे ही आपके voter id card में correction हो जाता है तो यहां से डायरेक्ट आप अपने voter id card को डाउनलोड कर सकते हैं। या फिर अगर आपको एक नया voter id card बनाना है तो यहां पे आपको रजिस्टर एज न्यू का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक करके आप एक नए voter id card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब नया voter id card कैसे बनाना है तो इस पे भी मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूं, उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उस वीडियो को देख करके आप एक नए voter id card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको बताया है, अगर आप आसाम, बिहार या फिर गोवा या फिर उत्तराखंड से हैं तो आपको इस वेबसाइट से अपने voter id card में correction करना है। और अगर आप बाकी स्टेट से हैं तो यहां से आपको इस वेबसाइट की मदद से अपने voter id card में correction करना है। तो दोस्तों, इस तरीके से आप घर बैठे ही जीरो फीस में अपने voter id card में correction कर सकते हैं। और जैसे कि मैंने आपको बताया है कि आप अपने voter id card में एक बार में केवल चार चीजों को अपडेट कर सकते हैं।
और अगर आपको अपने voter id card में मोबाइल नंबर को लिंक करना है, आपका voter id card बहुत ज़्यादा पुराना है और आपके voter id card में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है, तो इस पर मैंने एक अलग से वीडियो बनाया हुआ है कि कैसे आप अपने voter id card में मोबाइल नंबर को लिंक कर सकते हैं। उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो डेफिनेटली यार वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, और अगर आपके मन में कोई भी डाउट है, कोई भी सवाल है तो आप मुझे कमेंट कर देना या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं। और अगर आप चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो घंटा बजा के करना। और भाई ये जो वीडियो है ये मैं फेसबुक पर भी अपलोड करता हूँ, फेसबुक पर भी हमारा एक पेज है केवल CSC के नाम से, तो उसको भी जाके यार थोड़ा सा सपोर्ट करो। बाकी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना।